कोई वेक्ती चाहते हैं कि हम भी रंगाई-पुथाई के काम करें कपड़े में तो उनको बेसिक जो खर्च होंगे कितने होंगे लगबग 50,000 इसको सारे समान जुटाने में होंगे उसके बाद 50,000 से आप बिजनेस से स्टार्ट कर सकते हैं जो हैड्रो मशीन है 20-25 जार की होगी? जी 20-25 जार की है उसका खुद्रा खर्चा होता है? जी खुद्रा खर्चा आपको टॉप लेना परेगा, सलेंडर लेना परेगा, चुला लेना परेगा, रंग लेना परेगा, बांकि रूम रेंट आपको देना परेगा इतना ही खर्चा है और पानी और सुखाने के ववस्ता होना चाहिए? समय देखके काम कर सकते हैं ये काम कोई बुरा नहीं, काम अच्छा है ये बहुत अच्छा काम है अपना रोजगार है, आप अपना बिजनेस कर सकते हैं काम हमेशा मिलता है काम हमेशा मिलता है, ये काम बंध होने वाला नहीं है काम ये हर समय चलेगा ये काम बंज होने वाला नहीं है रोजगार मिलता नहीं करना पड़ता है देखें सिर्फ वी आवरस नियूस पर हम आपको प्रोसेस से परिचे कड़वाएंगे कि किस परकार से ये कपड़े में रंगाई करते हैं लेकिन उससे पहले कुछ गिने चुने सवाल इन से हम जान लेते हैं उसके बाद हम आगे आपको दिखाएंगे आप खबर में बने रही है आपको पूरी जानकारी मिलेगी सबसे पहले अपना परिचे देजिए जी मेरा नाम मुहमाद सर्ताज हुआ और घर मेरा बियार फूर्णिया जिला से हूँ ये काम कब से कर रहे हैं मैं लगवक्त दस साल से ये काम कर रहा हूँ इससे महने कमाई कितनी हो जाती है बीस से तीस हजार के बीच में हो जाती है यह बिस से तिस जार के बीज में ये काम इडी हम आपने कहां से सिखा। फिर शाहर के पास कितने स慢 लगए सीक्ने में में दाई से तिन साल लगते हैं आपको पूरा प्रॉपर में कितना समय लग जाता है आपको एक लाइट कलर रहेगा आप दस से पंदरे मिनिट में आप एक मीटर कपरे जो बना लेंगे दस से पंदरे मिनिट में जी आपके पास GST और रेजिस्टेशन भी होगा जी GST भी है मेरे पास सरकार की और से कोई लाब भी मिलता है आप लोग जी नहीं कोई लाब नहीं मिलती है आपकी परिवार में कितने लोग हैं मेरे परिवार में चार पांच लोग हैं काम करने मन लगता है कि नहीं जी इंकम होगा तो बिलकुल मन लगता है और किसी मेने इंकम नहीं होगा तो फिर तिल नहीं लगता है, इंकम बे बाद डिपेंड हो तो मन लगता है लागत कितने लगती हैं इसमें? लागत आपका मान लीजी अगर 40,000 की काम हुई तो लगबग 10,000 की लागत, 10 से 50,000 लागत लगता है इसमें 10,000 की जो आपने समान खरीदा है, हम देख रहें कि पूरा आपके बास माटेरियल पड़ा हुआ है, कलर है, बाकी देख है, पूरा समान है और यह हैड्रो मशीन है, जिसमें आप सुखाते हैं कपड़े को, तो इसका जो बजट है, वो कितना पड़ता है? यह कलर जो है, कोई कलर आता है, 800 रुपे किलो और कोई कलर आता है, 600 रुपे किलो, क्वांटेटी कम रहता होगा, 50 ग्रम, 100 ग्रम, 200 ग्रम, 200 ग्रम, 200 ग्रम, इस हिसाब से आता है, हर तरका कलर आता है, 600 रुपे, 500 रुपे किलो आता है, पर केजी, अगर कोई वेक्ती चाहत जो हैड्रो मशीन है बीस से पचीजार की होगी जी बीस से पचीजार की है उसका खुद्रा खर्चा होता है जी खुद्रा खर्चा आपको टॉप लेना परेगा सलेंडर लेना परेगा चुला लेना परेगा रंग लेना परेगा बांकि रूम रेंट आपको देना परेगा स्टार्ट सो गराम से भी कर सकते हैं, डाहे सो गराम से भी कर सकते हैं, आदा किलो से भी स्टार्ट कर सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है, आपका काम पर डिपेंड करता है, कि आप सो गराम से भी कलर स्टार्ट कर सकते हैं, तो जो हमारे दरश्चे के उनको क्या कहेंगे, क् की इस तरह काम करना चाहिए है? आपके, डिपेंट पर काम मन्न होता है, कि आपको लग रहा है कि ये काम अच्छा है, तो आप आके, इसमे가지 काम कर सकते हैं, ये काम कोई बुरा नहीं, काम अच्छा है, ये बोट अच्छा काम है, अपना रोजगार है, आप अपना बिजनेस कर सकते हैं काम मतलब हमेशा मिलता है काम हमेशा मिलता है ये काम बंद होने वाला नहीं है काम ये हर समय चलेगा ये काम बंद होने वाला नहीं है बाकी अब आपको हम दिखाते हैं इस परकार से कपड़े के अंदर रंगाई की जाती है, पूरा प्रोसेस आपको दिखा देते हैं सबसे पहले चुलहा तयार करते हैं, उसके बाद गैस आउन करते हैं, बड़ा सा पॉर्ट चुलहा पर रखते हैं, फिर उसमें काम अनुसार पानी डालते हैं कपड़े को पहले सर्फ में डाल कर निकालते हैं, फिर थोड़ी दिर बाद पानी उबलने के बाद उसमें आउडर का नुसार, कई सारे कलर मिला कर सही कलर तयार करते हैं, और उसे बड़ा सा पॉर्ट जो भगोना है उसमें डालते हैं, पानी गर्भ होने के बाद उसमें अर्डर कनुसार हो गया तो उसे बाहर निकाल कर पानी में धो देते हैं फिर कलर फिकसर डालते हैं ताकि कपड़े से रंग नहीं उत्रे उसके बाद onds कलर से मैच करते हैं सही पाये जाने पर कपड़े को हाइडरो मशीन में सुकाने के लिए डालते हैं फिर कुछ सेकेंड के बाद उसे निकाल कर पांस मिनट के लिए धूप में सुखाते हैं अब आपका कपड़ा आउडर के नुसार तयार हो गया